देखें, capacitance of a parallel plate capacitor, इसको आप चाहें तो नहीं है, air capacitor, जैसा capacitor है, air capacitor का मतलब हवा का बना दिया अपने capacitor, हवा ली और ये हवा, ये हवा, हवा, कैपिस्टर बना दे, मतलब उस capacitor के अदर क्या है, vacuum है, ठीक है, तो उसका capacitance नहीं कालना है, ज़रा समझने की कोशिदी करो, एक तो ह याद करने न, एक होता है कि हम अपनी requirement देखेंगे, हमको proof क्या करना है, उसके हिसाब से उसको हम proof करेंगे, देखेंगे, जो हम बता रहे हैं, वो theory आपको लिखने है, लिकवानी राओं में, जो तरह डाइग्राम में बताय जा रहा है, कि let x and y be the two plates of capacitor, x और y दो plate capacitor की है, य ये plate ऐसी भी हो सकती है, rectangle हो सकती है, circular हो सकती है, ठीक है, उनको जो रखा गया है, मालिया circular plate आप लेते हैं, इस मतार से, ये मेरी नहीं है, ने बता देता हूँ, पर रखी हुई है, ये circular plate आपने लिया है, इना आपने रखा ऐसे हैं, इसमें ये वाला part आपको लिखाई plate x, plate x को हमने क्या दिया, plus q charge दिया, y induction, minus q charge is developed in the interior, inner part of plate y and outer part of plate y is connected to the earth, यहां तक बात सम्झा देखे, the distance between the plate is d, area of the plate is a, ठीक है, इतना हमको मालोगे, अब जड़ा आपना मोटो देखे, मोटो क्या है, हवारा मोटो यह है, कि हम इसमें c निकाले, capacitance निकाले, capacitance का formula होता है q upon, v, गलत है क्या, गलत यह हो सकता है, को बहुत प्रम्भक तोदी थोड़े हैं, सही निखेंगे, गलत भी ले सकते हैं, तो हमको क्या निकाला पड़ेगा, वी तो हमने कही यहां पर दिया नहीं है, कोई गोल्ट मिटर लगा नहीं है, तो b का relation होता है electric field से, e into d, तो हमको लिकालना है e, e का formula आपको जब गौस्त फरम पड़ाए गई थी, तो वहां पर दो parallel page थी, उनके बीच, उनके बीच, उनके बीच, यो charges थे, वो अलग अलग थे, एक प्लस थ साइट पे minus था, तो उनके लिए जो electric field का formula प्रूब क्या गया था, यहां से हम बात start करेंगे, यह आपको लिएत को लिए परेगा, और सिग्मा होता है surface charge density, q upon e, तो हमारे requirement क्या थी, c, हम औहुज गए e पर, तो हम बात कहां से start करेंगे, e से start करेंगे, तब यह समभातने ब वेकार होगी इनका एप, लिखेंगे, तो आप क्या कहेंगी, X और Y दो plates है, ठीक है, इनका area A है, इनके 20 की distance, D है, X को plus Q charge दिया गया है, induction के द्वारा, इसको की इसको की प्रेरिर करे लोगे है, के द्वारा Y के interior रिए पार्ट में मायनस क्यों चाहर दोपन होता है और प्लस यह वाई गाउटर पार्ट है वो अर्च से जुड़ा हुआ है ठीक है तो पहले तो इसके बीछ एक ELECTIC FILEREAT हुग लिया है यह ELECTIC FILELK की दिशा क्या होती है प्लस से दूर माइनस की हो तो एलेक्रिक फील्ड इंसाइड दा प्रीट इंसाइड दा प्रीट इसी को तो क्या होगा सिग्मा अपार अधले नॉट और सिग्मा क्या होता है अधिनी चार्ज पर एल्य अधिवरिय और इसमों क्या रिसकते ही इंसाइड और सिग्मा क्या रिखेंगे कम लिखेंगे क्या होता है क्यों थे पार एक इसमों चा पर ड्रीट यर्जंगे सťग्मा ओपार लिखेंगे क्ता प्रीट इसमा अध्यट sub Plates, Plates के मिश्ट प्रोटेइंचन डिटाइंच कितना है रच्भल ज्रू कितना है रच्भल में ज्रू कितना है ब्ली ज्रू क्या होता ऑए इंटू B प्रश्फ का वान रख दिया जाए तो क्या आएगा Q अपान A अप्शन नॉट इन्टू B वी निकल आया, अब क्या निकलना है, capacitance, capacitance of capacitor, C is equal to क्या होगा, Q upon V, यहाँ V की value, रख दी जाए, तो C is equal to क्या हो जाएगा, Q upon, क्यों हो जाएगा, QD upon A epsilon naught, और कुछ, पतम, BD cancels out, C is equal to A epsilon naught upon D, तो this is the capacitance of a parallel plate, A-R capacitor, तो जोट करें इसको जाएगा, अब अगर हम माल लेकर, माल लेकर एक इसके बीच में, कोई डाल्टिक कॉंस्टेंट के वारा, मेटेल भरा है, यहाँ पसल केस यहाँ ले सकते हैं, इस पसल केस, अब आपको एक साब, आपसे जो A-R capacitor बोला है, बोला नहीं और मने लिख लिया है, उन्हों केवल यह बोला था, कि आपको capacitor भी करना है, तो इस देर इस अनी material, देर इस अनी, डाइअलक्ट्रिक मेटेरियल, डाइअलक्ट्रिक, मेटेरियल, बिट्रिन दा प्रेइट, अगर इन प्रेइट के विच में, कोई डाइलक्ट्रिक मेटेल बरा होतो, तो तेन कैप्रिसिटेंज जो हो जाएगा, कैप्रिसिटेंज, इसको सी डाइस माले थे, यहाँ पर के और हो जाएगा, के अप्सालेट अपांडी, हमने बताया था है, विगर मीडियम है, तो आपको हाँ पर के इंट्रोडिस कर दीजिए, यह फामला भी आपको आगया, हम चाहें, तो सी डाइस डिकल्डू के सी ली सकते हैं, सी बोले तो, इन एर, और के टाइम्स कर देंगे, तो मीडियम में हो जाएगा, अच्छा, यह चीजिस से आपको दिख रही है, कि जो कैपेसिटेंस है इसका, वो किन-किन बहुत दो परटिपिन्ट करता है, एरिया के प्रपोर्शनेट है, हमने कल स्टेट में लिखवाया था, बताया था आपको, एक प्रूफ भी हो गया, ठीक है, के के प्रपोर्शनेट है, और डी के इसवर्स्टी है, ठीक है, तो कल बताया था डायेट, अज एक प्रूफ आगया, नोट करिए इसको, अभी तहम बात कर रहा है थे, कैपेसिटेंस निकालना था, जगकी दोनों प्लेट के बीच में एयर थी, पूरे के पूरे प्लेट में एक ड्यालेक्टिक कॉंस्टेंट भरा हुआ था, अभी का गया पार्ट्ले शुर्ट में ड्यालेक्टिक, मतब प्लेट के बीच में, पूरी की पूरी प्लेट के बीच में, आपका मेट्रेल नहीं भरा हुआ है, थोड़े भाग भरा हुआ है, यहां समझेंगा, हमने का सपोर्ज यह आपका, यह आपका कैप्रिसिटर की प्लेट है, X और Y, ठीक है, आपने X को प्लस की उचार दिया, कास दिया, उसे कोई वक्त नहीं, हमने एक पेल लिया और अपनी चूपडी में, जहां जहाँ बाल है माँमा ईससे लग आपको एसे टस्क राते ग प्लस क्यू चार्ज हमने इसको दिया इंडक्शन के द्वारा माइनस क्यू चार्ज हो गया और इसके बीच की दूरी कितनी है हमने इसके अंदर एक ड्यालक्टिक स्लाइब भर लिया वो चाहिव माइका हो सकती है हभ्रक कहते हैं माइका कू appreciate i रॉप हमने यह कहांद फसे और इसलाइब और इसी थिकनेस कितनी है टेक है यहमें हमने कि यह प्लेंट नहीं लगाई थी डाइप्रतर conflicting यहां पर दो होगे एक होगा एलेक्ट्रिक फिल्ड एयल में जो था वो इधर था इनौट और मीडियम में कितना हो गया इसे तो हमको निकालना क्या है सी निकालना है ना तो सी निकाले के लिए क्या चाहिए आको भी निकालना पड़ेगा दिकालना पड़ेगा और यहां पर दो होगे एक होगा एलेक्रिक फ्रिडिन एयर और एक होगा इंदा मीडियम ठीक है अचार मीडियम में होगा कैसे जा सुमन लीजे ज़्यादा ठीक रहेगा जब मैंने स्लैब लगाई थी तो इसके अंदर एक्षन क्या हो रहा था इसके इसका जो निगेटिव चार्ज है वो इस इसके अंदर एक एलेक्रिक फिल्ट रही है तो आप लिखेंगे लिखेंगे कि एक्षन वाई आर्टू प्लेट्स आउप कैफिस्टर इचार हैं में दोनों के एडिया सेम अगर नहीं लेते हैं तो उसमें इंडक्शन नहीं हो पाएगा वही मालें एक आप इतना बड़ा टारते हे लेते हैं वह एक फिल्ट क्रीवाइग लेते हैं तो इंडक्शन नहीं होंगा रहबर साइस के और चाहिए है encontramos Q charge given to the plate X, परे समझ लिया करें बाद में print चलाएगे, ठीक है, हुटता क्या है, print चले रखता है, उपर, plus Q charge is given to the plate X and by induction minus Q charge is induced in the interior part of the inner part of plate Y and outer part of plate Y is connected to the hardware center, ठीक है, a dialectic slab of dialectic constant K is inserted between the plates of thickness T, बस इतनी कहाने लिखने है, कहारी इतनी न हो जाए, कि examiner theory डोंटता रहे, mathematics कहाने लिखने है, ठीक है, तो पहर है रिखेंगे electric field, electric field between the plates in air, आपने air के electric field को किसे indicate किया है, E naught, E naught प्रावर क्या हो जाएगा, Q upon A epsilon, that को दीजे, sigma upon, epsilon रुता है न, Q upon A epsilon and that of in the dielectric slab, dielectric slab, E is equal to, क्या हो जाएगा, sigma upon, K epsilon not, वे आउटी तो same रहेगे न, जितना चार्ज आप इसमें इसमें दिया है, उत्रा ही negative इदर shift हुआ होगा, state will become Q upon A epsilon not, आप लिखेंगे, potential difference between the plates, between the plates, तो दोनों को potentials को plus करना पड़ेगा, potential in air plus potential in, अब आपके एगर उसमें तो electric field negative है, उससे अब से बतल नहीं है, potential in square quantity होती है, तो जो आप लिखेंगे, electric field in air, तो बताएगे इसमें कितने पार्ट पे air है, d आपकी ये मोटाई है, उसमें से ये है, dielectric slab, d minus t, तो यहां क्या जाएगा, d minus t, प्लस, जब मीडियम की बात करेंगे, तो मीडियम कितने में है, medium बोले तो, dielectric slab, तो e कमान रख दिया जाएगा, क्या आएगा, q upon A epsilon not, d minus t, plus q upon A epsilon not into t, तो q upon A epsilon not, तो आएगा, d minus t plus t upon t, ये तो आगया, potential, ठीक है, ओचे यहां तक, ठीक है, अब बात करें, capacitance की, the capacitance of capacitor, capacitance of capacitor, आप सुलत रहे के सब क्या बताय जारा क्या है, क्या करेंग पड़के, जिन दरस्थाओं में अब रहे रहे हो ना, पानी चाहिए, तो नल से निकलाएगा, ठंडा चाहिए, तो ठंडा हो जाएगा, गरम चाहिए, तो गरम हो जाएगा, जहां चाहिए, वहां कर देंग रोबोट आकर पानी टाल देगा, रोबोट आकर खाना के लाएगा, सुचा भी लेगा, नहीं आएगा, एक जेपी पहलेस होटल अगरा का महां मारे जानने वाले गए, तो वहां देगा, लेटिन के सीख में सँचाने वारा पार्टी नहीं है, तो पानी नहीं काकर, अब प अब याओ, कॉटन पैड जिसे बाहर जाएगा, तो यह पैड काटन निटाली और हराम से हाथ ऐसे, दो रीजियो, बुले वो तो अंदर, बुले अंदर नहीं बटन लगेगी, वो सिस्टम हाथ आएगा, समचाग चला जाएगा, अब को कंप्यूटर वाला हुआ, अब अब करना करिए, तो यह जो के प्रसिटार रहा हुआ, यहां तो पड़ रहे हो, इसी के सारे सुन्दाओं का बोग कर रहे हो, तो अब कर रहे हो, आप जिना के अप्स्टर वाले दुनिया में रहते, पापा आपन पत्ता पहिने भागे चले जा रहे है, पत्थर लिए, पत्थर लिए, घट्टा बही सावी खा रहे है, जब पच्चा खाते होंगे, तो पकाने लगे तो वहां बुद्ध ना, तो यह जो पढ़ रहे हो, तो सवस्था होंगे, वहीनी का सबुद्ध रहे हैं, अब बोग जानने वाले है, वर्मा जी, बोग अगे टेट से पत्थ वो बताये तो ही, अब हम लोग कोई उन्ना हो रहने वाले हैं, हम लोग को निगे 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 निगे, अब ही आप कही होटल जेव तो बटन दबाये, हम मारचा देख वाद हुआ, तो एक लिए गये तो वो बटन दबाये पूर सावर्ट लेगा, भीगे, तो भीग असे है मतलब आप ट्वालेट गे तो मतलब भीग गे मतलब ही गे तो हम मतलब ऊपर सकत रहे थो, हम लेगा उस से नहीं भीगे, हम भीगे मतलब, सबर गगा वे यारे, रिकारडिंग चले दूगी तो अब कैपसिटर निगालते हैं कर आप, तो स्चील सावशन क्या हो जाएगा, क Q, T minus T plus T upon K upon A epsilon not अपर आएगा, यह कैंसे हो गया, so C is equal to आएगा A epsilon not upon T minus T plus T upon T, यह आपका capacitance of the capacitor having the dielectric material partly filled with dielectric material, not fully, अब यहाँ कुछ, special cases है, देखिए, special cases, इसको equation बढ़ बंड़ा दो, special cases, पहला case यह है, कि अगर dielectric slab जो है, go completely उसके बीचों लग दिया जाए, and if slab is placed, slab is placed in the entire place, the entire capacitor, पूरे capacitor में, अगर आप slab रख देते हैं, तो slab की thickness किस्टे को रुजाएगी, D के को रुजाएगी, तो दरा equation 1 में, T को D रख दीजे, by equation 1, C is equal to A epsilon not upon D minus D plus D upon के DD cancel out, so C is equal to A epsilon not upon D, इसकी पहले वाले प्रूप में ध्यान रखिए, ऐसे प्रूप क्या था आपने, तो इंटार सर्फेज जो है, उसमें यह आपने, डियालेक्टिक मेटेर रखा हुआ था, दूसरी बात क्या रहे हैं, गिफ, डियालेक्टिक मेटेरियल इस अप्चेंट, डियालेक्टिक मेटेरियल इस अप्चेंट, और यह आपने वहाँ नहीं रखा हुआ है, तो टीकमान क्या हो जाएगा, जेरो प्रक्दो एक क्वेशन बढ़ने, वाइक क्वेशन बढ़ने, इस फर्मूले को याज रखिए गहाँ आपने बहुत सारी इस में सिप्स रख लिए हैं, बहुत सारी डालेट्रिक मेटे मेटे में रखिए हैं, इनके तिकन्स की वर दीट्की हैं, केबल केट्वर केजन इसे, अब जबंके नेकाफिक कॉंस्टेंट्स हैं। तो इसरा केस है, इस सो मगी लिए। दिफरन्ट टाइलेक्ट्रिक मेटेरियल टाइलेक्ट्रिक मेटेरियल इस प्रेस्ट अब यह मान ही रहे क्यों थिकनेस क्या है अपने आप काम ब्लेट में हम रज देंगे तो C is equal to क्या हो जाएगा A अप्षाले not अपान T minus T हो जाएगा आपका T1 प्लस T2 प्लस 1 प्लस T1 अपान K1 प्लस T2 अपान K2 प्लस 1 कि इसा इस्पिसल केस हो गया जितने भी क्लैश आप रखेंगे इस अपको प्रेक्ट्रिक मेट इस अप्षेंट अप्षेंट चौथा केस है कि जो टाइक्टिक सब्सेंट वो एक मेटल है जो समझेगा इफ डाइक्टिक प्लस इफ डाइएलेक्रिक मेटेरियल इस अ मेटल जो इसको ध्यान रखेगा मेटल के केस में K की वलूट इंफरनेट होती है मेटल को कितना भी आप चार्ज देते रहते हैं चार्ज उसको जाता रहता है तो K उसका इंफरनेट होता है तो जरा एक्वेशन 3 में 1 में तो C क्या हो जाएगा A अपसाले नॉट अपान D माइनस T टी अपान के वाला स्टिप 0 होता है तो यह आपका डॉट